काफ़ी ज़्यादा सुहाना आज का दिन है गाइस और आज भाई काफ़ी ज़्यादा दिनों के बाद थोड़ी कम गर्मी है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलते हैं ज़रा shinchan पिंचन और चॉप के पास। हेलो भाई, क्या कर रहे हो तुम लोग? shinchan कहाँ है?
अरे पता नहीं यार, वो सुबह सुबह ही गायब हो गया।
बैग मजाक मत करो भाई, कहाँ है वो?
अरे वो ऊपर खेल रहा है यार अकेले।
shinchan का बच्चा भी अकेले ही खेलता रहता है। चॉप भाई तू बता क्या हाल चाल है तेरे? मेरे तो मस्त है, मुझे क्या होगा, मेरे हाल चाल एकदम टॉप क्लास के हैं। अच्छा वैसे आजकल तू बर्गर बहुत कम खा रहा है। मैं क्या करूँ यार, पेट खराब हो जाता है जब भी आजकल मैं बर्गर ठूसता हूँ यार, बहुत ही ज्यादा दिमाग खराब हो रखा है मेरा। ओ भाई ये क्या है?
अरे कुछ नहीं यार, हम लोग होली मना रहे थे अभी।
भाई तुम लोग भी बिल्कुल ही अजीबो गरीब हो भाई, कभी भी होली खेलने लग जाते हो, कभी भी दिवाली मनाने लग जाते हो। खैर जो भी हो, shinchan अकेले ऊपर कैसे खेल रहा है? ओए shinchan कहाँ खेल रहा है बे? अब कहाँ खड़ा है ये किनारे?
अरे फ्रेंड भाई देखो यार, यहाँ से मस्त एकदम ठंडी ठंडी हवा लग रही है।
भाई इतनी गर्मी में तुझे ठंडी हवा कैसे लग रही है बे?
अरे बहुत ही ज्यादा मस्त हवा लग रही है यार।
भाई इतनी किनारे मत खड़ा हो भाई, गिर विर जाएगा नीचे। भाई साहब यार कल नहीं गिरेगा वो, एक घंटे से खड़ा है पिछले। क्या बकवास कर रहा है तू? बे हाँ ओ बे रहन दे भाई, shinchan नीचे आ जा, गिर विर जाएगा।
अरे रुक जाओ यार, यहाँ से एकदम मस्त ठंडी हवा तो आ ही रही है, साथ में लॉस सैंटोस का नज़ारा भी दिख रहा है यार, तुम भी आ जाओ फटाफट।
अबे यार भाई गिर विर जाएगा, मेरी बात मान।
अरे नहीं गिरूंगा यार। अरे बल्कि मैं तो कहता हूँ यार तुम भी आ जाओ मेरे पास।
अबे नहीं भाई तू मेरी बात मान भाई, गिर विर जाएगा तू।
अरे नहीं गिरूंगा यार, ऐसे कैसे यार।
अबे ले गिर गया ना भाई, और फटाफट से उठ जा, उठ भाई। हेलो ओए shinchan, ओ क्या हो गया भाई इसे? ओए उठ जाओ ए, ओए क्या हो गया भाई तुझे? ओ ये shinchan उठ क्यों नहीं रहा भाई? हेलो ओए उठ। बे, क्या हो गया यार इसे, ये तो बिल्कुल उठ ही नहीं रहा। हेलो भाई shinchan, ओए shinchan, अबे ज्यादा ही तेज चोट लग गई भाई। चौप और पिंचन क्या करूं मैं?
अरे क्या करूँ क्या, जल्दी से एम्बुलेंस को कॉल करो यार।
Let's go guys let's go, फटाफट से एम्बुलेंस को कॉल करते हैं। अब यार ये इमरजेंसी के टाइम पे एम्बुलेंस का नंबर नहीं मिलता। जल्दी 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 यहाँ पर मैंने कॉल कर दिया एम्बुलेंस को। ओके जल्दी से भाई, जल्दी से।
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
okay Services पूछ रहे हैं कौन सी? फायर डिपार्टमेंट नहीं, पैरामेडिक, हाँ paramedic.
Thank you.
Let's go, जल्दी से भाई भेजो यार Ambulance इधर।
Paramedics are en route to your current location.
यार ये तो बिजी बता रहे हैं। अबे एम्बुलेंस सारी बिजी है भाई लॉस सैंटोस की।
अरे तो अब क्या करें यार, फटाफट से अब डॉक्टर को बुला कर लाओ।
भाई डॉक्टर को बुलाने की बजाय मैं फटाफट से गाड़ी निकालता हूँ, इसे गाड़ी के अंदर लेकर हॉस्पिटल निकलते हैं। भाई नहीं भाई कल है यार, तू डॉक्टर को बुला के ला। अबे पागल हो गए हो क्या भाई, कब मैं डॉक्टर के पास जाऊंगा, कब उसे बुलाऊंगा? इतने में तो डॉक्टर को कॉल कर देते हैं, वो आ जाएगा अपने आप ही, या फिर अपनी गाड़ी में ही बिठा कर इसे डायरेक्टली लेकर चलते हैं।
अरे नहीं यार, तुम जाकर डॉक्टर को लेकर आओ।
अबे गाड़ी में बिठा कर लेकर चलते हैं भाई हॉस्पिटल, वो ज्यादा बेटर ऑप्शन है। यार भाई साहब कल तुझसे कह रहा है ना मैं, जाके तू डॉक्टर को बुला के ला। बे यार ये दोनों दिमाग खराब कर रहे हैं मेरा। बे लिटरली मैं गाइस इसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। बताओ कब मैं डॉक्टर के पास पहुंचूंगा, कब वो मेरी गाड़ी के अंदर बैठेगा और कब मैं उसे यहाँ पर लेकर आऊँगा। इससे बढ़िया इसी को गाड़ी में बिठाकर हम लोग डायरेक्टली इमरजेंसी वार्ड में लेकर चले जाते हैं हॉस्पिटल के। खैर कोई बात नहीं, अभी जल्दी से चलते हैं गाइस, क्या ही कर सकते हैं। ये पिंचन और चॉप अपने मन की चलाते रहते हैं, अपने दिमाग से पता नहीं क्या क्या आइडिया निकालते रहते हैं ये लोग। जल्दी से मैं चलता हूँ डॉक्टर को लेने के लिए। मैं कह रहा था इस shinchan के बच्चे से कि भाई इतने किनारे पे मत खड़ा हो, गिर जाएगा, गिर जाएगा भाई तू गिर जाएगा, लेकिन नहीं, ये तो माना ही नहीं भाई, पूरा बिल्कुल दिमाग ही खराब कर दिया इसने मेरा। अब नीचे गिर गया बताओ यार, और बल्कि मेरे को कह रहा कि तुम ऊपर आ जाओ, तुम भी मस्त हवा खाएंगे दोनों मिलके, खुद ही नीचे गिर गया। Let's go. वैसे तो इधर उधर से ये लोग गिरते पड़ते रहते हैं तब इन्हें चोट नहीं लगती। आज बताओ जरा सी ऊंचाई से, मतलब जरा सी ऊंचाई तो नहीं है, दो मंजिल है फिर भी, बट फिर भी गाइस वहां से गिर गए। बताओ इतनी ज़्यादा तेज़ की चोट लग गई कि ये सीधे बेहोशी हो गया। जल्दी से चलते हैं, डॉक्टर को बुला कर लाते हैं। Let's go भाई, let's go. बस वो डॉक्टर बिजी ना हो, क्योंकि आजकल लॉस सैंटोस में बहुत चीज़ें हो रही हैं यार, तभी तो एम्बुलेंस बताओ सारी की सारी बिजी हो रखी हैं। खैर जो भी हो, चलते हैं डॉक्टर के पास, लेकर आते हैं उसे।
अरे यार चौप जल्दी से चलो, अपने सीक्रेट बेस में लेकर चलते हैं shinchan को।
हाँ भाई, इसी दिन के लिए तो वो सीक्रेट बेस बनाया था हम लोगों ने।
चलो चलो जल्दी से अपने प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं।
मैं लेकिन भाई इसे सीक्रेट बेस में ले जाने से पहले कलुआ आ गया तो।
अरे नहीं आ पाएंगे यार फ्रेंड भी, हम लोग जल्दी से लेकर चले जाएंगे इसे।
तो चलो भाई फटाफट से ले जाके अपने सीक्रेट बेस में इसका इलाज करते हैं,
क्योंकि हमारे सीक्रेट बेस कोई सीक्रेट बेस नहीं, पूरा का पूरा एक सीक्रेट मेडिकल हॉस्पिटल है यार।
यस गाइस, हम लोगों ने एक ऐसा सीक्रेट बेस बनाया है जिसमें किसी भी बीमारी का इलाज हो सकता है। वैसे इतनी भी बड़ी बीमारी का इलाज नहीं हो सकता, लेकिन छोटी मोटी चोट और बहुत सारे मतलब दवाइयाँ हैं उसके अंदर, समझ सकते हो तुम लोग।
अरे जल्दी से आओ चौप, जल्दी से लेकर चलते हैं। चलो यार अभी फटाफट से shinchan को लेकर चलते हैं। अरे यार ये तो नीचे गिर गया।
मैं भाई साहब जल्दी से लेकर चलता है यार, उसकी हालत मुझे ज़्यादा ही ख़राब लग रही है।
अरे टेंशन मत करो चौप, हम लोग फटाफट से दवाई देके shinchan को एकदम मस्त ठीक कर देंगे।
तो फिर देर किस बात की, चलते हैं सीक्रेट बेस के अंदर shinchan को लेके। Let's go guys, finally hospital पहुंचने वाला हूं मैं। जल्दी से ये रहा हॉस्पिटल गाइस, देख सकते हो तुम लोग, काफ़ी ज़्यादा बड़ा वाला हॉस्पिटल है, central Los Santos medical centre. तो यहाँ पर मैं आया हूँ, गाड़ी को रखते हैं इधर, अंदर जल्दी से जाकर एक डॉक्टर को पकड़ के लाते हैं। बताओ यार अभी तक shinchan ठीक भी हो गया होता। कोई बात नहीं, चलते हैं अंदर। अरे यार तुम पकड़ कर मुझे बाहर तो लेकर आ गए, लेकिन पेशेंट कहाँ है? पेशेंट घर पे है। घर पे है? तो पेशेंट को ही डायरेक्टली यहाँ क्यों नहीं लाए? अब वो हैं कुछ सर्कमस्टेंसेस, आप मेरे संग चलो। अरे यार लेकिन, अरे चलना भाई तू जल्दी से, लेकिन वेकिन मत कर, वहां पर पेशेंट की हालत सीरियस है, तू यहाँ पर टाइम पास कर रहा है। अरे लेकिन यार तुम जैसा बेवकूफ इंसान मैंने नहीं देखा। बेवकूफ मैं नहीं हूँ, वो जो मेरे संग रहते हैं पिंचन और चॉप, वो हैं दोनों के दोनों, उन दोनों की वजह से नहीं लाया पेशेंट को मैं, वरना तो लेकर ही आता उनको। अच्छा चलो अब जल्दी से जहाँ पर भी तुम्हारा घर है। Let's go guys, फटाफट से घर पर चलते हैं।
ओके पता नहीं भाई, एक तो ये shinchan जब देखो तो कभी छत से गिरता रहता है, कभी यहाँ से वहाँ गिरता रहता है, कभी गाड़ी के नीचे आ जाता है, अजीबो गरीब चीज़ें होती रहती है इसके संग। बट जो भी होगा इस अभी फटाफट से डॉक्टर मिल चुका है हम लोगों को बहुत ही बढ़िया तरीके से। अभी डॉक्टर को लेकर चलते हैं जल्दी से घर और इलाज करते हैं shinchan का। भाई दवाइयाँ ववाइयाँ लिए तूने?
और तुमने तो बताया था कि वो छत से गिरा है, तो छत से गिरने के बाद जो दवाई लगती है वो सब मैंने ले लिया है। अब देखना पड़ेगा कि कोई सीरियस इंजरी हुई है या नॉर्मल ही ऐसे चोट लगी है।
ठीक है भाई ठीक है। चलो गाइस अपनी इस मस्त खूबसूरत से कलर वाली गाड़ी को लेकर चलते हैं अभी घर की तरफ। यार एयरपोर्ट वाले हाईवे पर आ गया, यहाँ से यू टर्न लेना पड़ेगा। खैर है नहीं है ऐसा रोड, बट मुझे इधर की साइड से ही रॉन्ग वे जाना पड़ेगा। जल्दी जल्दी चलते हैं यार जल्दी से।
अरे कितनी दूर है यार तुम्हारा घर?
बस बस डॉक्टर पहुँचने ही वाले हैं।
फिर भी कितनी दूर है बताओ तो।
बस बस पहुँच गए, वो ऊपर की साइड हमारे घर है।
वो वाइट वाला।
अरे भाई पहुँचने वाले हैं, समझ में नहीं आ रही है एक बार में बात। एक तो ये डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा मतलब यार दिमाग ख़राब कर दिया इसने। कोई बात नहीं, सह लेते हैं थोड़ा सा। अरे एक तो ये गाड़ी मेरी एसयूवी जो है भाई, ये GTA 5 की एसयूवीज को कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ओके ये आ गए हम लोग फाइनली। अबे अबे गाड़ी भाई हट जा। ओके ओके इस वाली वाइट वाली गाड़ी से तो पहले जाऊंगा मैं। आ गया गाइस यहाँ पर फाइनली। आ जा डॉक्टर भाई जल्दी से अंदर।
कहाँ कहाँ है पेशेंट?
आ जाओ भाई आ जाओ फटाफट से, जल्दी जल्दी जल्दी। इधर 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 गिरा है, इधर इधर। वह कहाँ गए ये? अच्छा अच्छा बेड की तरफ ले गए होंगे, बेड बेड की तरफ। ये पिंचन और चॉप बेड की तरफ नहीं लेकर गए हैं तो कहाँ लेकर गए हैं? व्हाट, अबे कहाँ गया ये shinchan? पता नहीं भाई, एक सेकेंड। हेलो भाई, shinchan और पिंचन कहाँ हो तुम लोग? चॉप भाई हेलो।
अरे कहाँ यार पेशेंट, इतनी जल्दी जल्दी मुझे वहाँ पर से एक इम्पोर्टेंट सर्जरी छुड़वा कर लाए हो तुम, बताओ कहाँ है पेशेंट?
एक सेकंड डॉक्टर, ढूंढने की कोशिश करता हूँ मैं। अरे कहाँ चले गए यार ये लोग? shinchan तो यहाँ पर मस्त घायल पड़ा हुआ था, कहाँ गया वो? पिंचन और चॉप का भी कुछ पता नहीं लग रहा।
अरे तुम पागल हो क्या यार, कोई घायल नहीं हुआ फिर भी मुझे पकड़ कर लेकर आ गए।
अरे घायल हुआ है भाई एक बंदा, एक सेकंड डॉक्टर भाई रुक जा, एक तो वैसे ही मैं परेशान हूँ। पिंचन और चॉप यहाँ थे, shinchan यहाँ था, कहीं ये लोग हॉस्पिटल तो नहीं लेकर गए? लेकिन घर में तो एक ही गाड़ी है, कौन सा हॉस्पिटल लेकर चल जाएंगे? और वैसे भी एम्बुलेंस तो सारी बिजी चल रही थी। हम्म, तो फिर क्या हो सकता है? हम्म, कुछ समझ नहीं आ रहा है यार, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। कहाँ इन लोगों ने कोई और डॉक्टर तो नहीं बुला लिया? लेकिन बुलाया होगा तो इलाज तो घर पे ही करवा रहे होते। एक सेकंड ज़रा मैं घर पे बढ़िया तरीके से चेक करूँ यार। चलो चलो रुक जाओ डॉक्टर भाई, एक सेकंड रुक जा तू।
अरे यार मेरी इंपॉर्टेंट सर्जरी छुड़वा कर लेकर आ गए तुम हॉस्पिटल में, वो बेचारा निकल ना दे।
अरे भाई तू जा ना, इतनी जल्दी है तेरे को तो।
अब मैं आया हूँ तो पेशेंट को ठीक करके ही जाऊंगा।
ठीक है ओके, ये लोग नहीं मिल रहे हैं भाई, इधर भी नहीं है। ओए बाथरूम में हो क्या वे? नहीं है बाथरूम में भी। ऊपर चलते हैं ज़रा।
अरे पेशेंट पहले सच सच बताओ तुम, क्या नाम है तुम्हारा?
मेरा नाम फ्रैंकलिन है। ले भाई सच सच बता दिया।
अरे नाम सच सच मत बताओ।
तो नाम झूठ झूठ बताऊं?
अरे मतलब ये सच सच बताओ कि कोई घायल सच में हुआ था कि नहीं?
अरे भाई कितनी बार बताऊं, shinchan घायल हुआ था, छत से गिर गया था, दो मंजिल की छत से, बहुत ज्यादा चोट लग गई थी, वो उठ भी नहीं रहा था।
तो कहाँ है वो?
उसे ही तो ढूंढ रहा हूँ, कहाँ चला गया भाई? ये डॉक्टर के सामने बहुत ही बड़ी बेइज्जती हो जाएगी अगर ये नहीं मिला तो। अरे एक तो अपना सोफा ये सीधा नहीं हो रहा है यार। अम्म, नहीं दिख रहा भाई shinchan कहीं भी। पोपट करवा देंगे ये तो मेरा, सच में यार बहुत ही बड़ी बेइज्जती हो जाएगी। फिर नहीं है भाई कहीं पर भी ये।
सच सच बताओ अब फ्रैंकलिन, तुम कोई घायल हुआ था कि नहीं?
अबे तू जा भाई, मैं खुद ढूंढ लूंगा भाई, तू जा।
ठीक है निकलता हूँ मैं, जा रहा हूँ अपनी इंपॉर्टेंट सर्जरी करने के लिए। लेकिन एक बात ध्यान रखना, दोबारा ऐसे किसी को पागल मत बनाना।
अरे पागल नहीं बना रहा भाई, सच में कोई घायल हुआ था इसीलिए बुलाया था। मैं क्या पागल थोड़ी ना हूँ कि जाके तुझे बुला लाऊंगा बेफालतू में।
अब लाओ फीस निकालो मेरी।
फी? किस बात की फी?
वहाँ हॉस्पिटल से आया, इतना मेरा टाइम वेस्ट हुआ उसके लिए।
अच्छा देता हूँ भाई। ओके गाइस, डॉक्टर तो फ़ी लेके गया, बट ये पिंचन सिंचन और चॉप कहाँ चले गए? ज़रा कॉल लगाता हूँ ये पिंचन के बच्चे को। Let's go. कोई फ़ोन उठा भी नहीं रहा भाई, क्या ड्रामा हो गया है, कुछ समझ नहीं आ रहा मेरे को, कहाँ ढूंढूं मैं। वेट, इन लोगों ने फिर से कोई सीक्रेट बेस तो नहीं बनाया यार। ये हमेशा ही ऐसा करते हैं, जब भी भाई ये लोग गायब मिले इसका मतलब ये लोगों ने कोई सीक्रेट बेस बनाया है पक्का भाई, पक्का इन लोगों ने कोई ना कोई बेड वाला ही सीक्रेट बेस बनाया ज़रूर है। लेकिन कैसे पता चलेगा कहाँ कोई सीक्रेट बेस बनाया है? बेड तो आज नज़र ही नहीं आया मेरे को। अपने पास तो सिर्फ सिंगल अपना यही वाला बेड है, इसके अलावा तो मुझे कोई बेड दिखा ही नहीं। डेफिनेटली इस बेड के नीचे तो नहीं होंगे। हम्म, कहाँ पर हो सकता है ये लोग? सबसे पहले तो गाइस रुक जाओ, shinchan पिंचन और चॉप को ढूंढने की बजाय मैं बेड ढूंढता हूँ सबसे पहले। Let's go. इन लोगों ने हो ना हो कोई सीक्रेट बेस बनाया होगा, बट सीक्रेट बेस बनाया होगा तो shinchan तो घायल पड़ा है यार, उसकी तो चिंता की होती इन लोगों ने। पता नहीं कहीं वो घायल होने का नाटक तो नहीं कर रहा था। मुझे तो लग रहा है भाई ये shinchan घायल होने का नाटक कर रहा था ताकि मैं डॉक्टर को बुलाने जाऊं और ये तीनों के तीनों अपने किसी सीक्रेट बेस में जा सके। हाँ मुझे तो यही लग रहा है भाई, पता नहीं क्या सी। एक सेकेंड, वो क्या है नीचे? ओ वेट, वहाँ पर कुछ नीचे है यार अपने गार्डन में। एक सेकेंड, यहाँ से नज़र नहीं आएगा, रुक जाओ ज़रा छत पे जाऊँ मैं। हम्म, हम्म, लेकिन छत पे से क्या जाना है, नीचे से चलते हैं। Let's go, let's go भाई, कुछ है, मैंने देखा है वहाँ पर डेफिनेटली। यहाँ से नीचे। ओ भाई साहब, मैं कह नहीं रहा था इन लोगों ने कोई बेड बनाया है, मतलब बेड वाला सीक्रेट बेस बनाया है। ये देखो तुम लोग, इन लोगों ने लिटरली में गाइस यहाँ पर एक सीक्रेट बेस बनाया है और बेड का कलर देखो तुम लोग, ऐसा रखा है कि ऊपर से देखने पर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ये घास में ही मिक्स हो जाए, और साथ ही साथ बिल्कुल लोकल एकदम सस्ता वाला बेड रखा है इन लोगों ने। हम्म, तो इसके अंदर गए हैं वो तीनों के तीनों, मतलब कोई भी घायल नहीं हुआ, किसी को भी कुछ भी नहीं हुआ है। तीनों ने मिलके मेरा पागल बनाया है। अभी मैं इनको सबक सिखाऊंगा, लेकिन करूँ क्या मैं?
जाकर गाइज इनके सीक्रेट बेस के अंदर चला आता हूँ, इनकी सारी प्लानिंग फ्लॉप हो जाएगी। एक्चुअली में ये लोग सीक्रेट बेस जब भी बनाते हैं और उसको ओपन करने का बहुत ही खतरनाक पासवर्ड या तो कोई ना कोई खतरनाक तरीका रखते हैं ताकि मैं कंफ्यूज हो जाऊं और कभी इनके सीक्रेट बेस के अंदर एंटर ही ना कर पाऊं। बट अगर मैं इनके सीक्रेट बेस के अंदर एंटर कर जाता हूं तो इनकी सारी प्लानिंग फ्लॉप हो जाती है, सारी मेहनत खराब हो जाती है और मैं आज फिर से यही करने वाला हूँ। तुम लोगों को याद होगा गाइस सबसे पहला सीक्रेट बेस जो था इनका, उसके लिए भाई एक तरीका था और वो तरीका था गिटार। गिटार को गिरा दो और सीक्रेट बेस ओपन। दूसरा वाला जो सीक्रेट बेस था उसमें गाइस एक बटन था जो घास के पीछे छुपा हुआ था, उस बटन को दबा दो, सीक्रेट बेस ओपन। तीसरा जो सीक्रेट बेस था वो कनेक्टेड था लैपटॉप से और लैपटॉप के अंदर Flight Gamer लिखो तब जाके वो सीक्रेट बेस ओपन हो जाता था। और चौथा रिसेंटली जो सीक्रेट बेस था गाइस उसका पासवर्ड था, मतलब उसका तरीका था ओपन करने का, उसके साइड में दो टेबल रखी हुई थी, उन टेबल्स पे सेम वजन की कुछ चीजें रखनी थी तब जाके वो सीक्रेट बेस खुलता था। और मैंने रखे थे दो गमले, एक इधर एक उधर, तब वो सीक्रेट बेस खुला था। तुम लोगों ने अगर ये सारे एपिसोड्स नहीं देखे तो जाकर देख सकते हो भाई, बहुत ही ज्यादा मजेदार थे। और वैसा ही कुछ तो आज भी है ये सीक्रेट बेस। अब मुझे नहीं पता ये कैसे ओपन होगा, बट कोई ना कोई डेफिनेटली तरीका तो होगा इसको ओपन करने का। भाई अगर मैंने इसको ओपन कर लिया ना भाई, shinchan पिंचन और चॉप की सारी प्लानिंग सारी मेहनत बर्बाद हो जाने वाली है और मैं यही करने वाला हूँ भाई। इन लोग, ये लोग मुझे रोज ही परेशान करते रहते हैं गायब हो हो के। कभी मैं पुलिस को बुलाता हूँ तो कभी डॉक्टर को। आज तो बदला लेकर रहूंगा। रुक जाओ, इनके सीक्रेट बेस के अंदर एंटर करने का तरीका ढूंढते हैं फटाफट, कैसे एक्टिवेट होगा ये। I think guys मुझे ट्राई करना चाहिए इस पे कोई वजन वगैरह वेट वगैरह रख के, क्योंकि लास्ट टाइम यही था। लगता तो नहीं है लास्ट टाइम की तरह इस बार कुछ ये लोग पासवर्ड रखेंगे, बट फिर भी एक बार ट्राई करते हैं। क्या रखूं क्या रखूं, गमला, गमला लाता हूँ, रुक जाओ। ओके तो गमले से तो कुछ फर्क नहीं पड़ा, कोई सीक्रेट बेस निकल के बाहर नहीं आया है। हम्म, तो इस पर गोलियां चलाऊं? I think may be गोलियों से कुछ फर्क पड़ जाए। Let's go, shotgun है ही मेरे पास, इसके तकिए को शूट करता हूँ। भाई कोई ना कोई तो तरीका होगा ही भाई इसको ओपन करने का। हम्म, सबसे पहले तकिए को शूट करते हैं, let's go. um, कुछ नहीं हुआ इससे तो। ओ वेट, एक चीज़ नोटिस करी भाई तुम लोगों ने, यहाँ पर ये देखो, ये जो कोने हैं यहाँ पर, ये वाले कोनों की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर देखो तीन इस तरफ है, तीन इस तरफ है। मे बी इनके अंदर शूट करने से ही एक्टिवेट हो जाए। Let's go, एक दो तीन चार, अबे चौथा लगा ही नहीं, चार पाँच और छः। नहीं कुछ नहीं हुआ है। तो फिर इधर से एक दो तीन चार पाँच छः, अबे फिर भी कुछ फर्क नहीं पड़ा यार। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, क्या करूँ क्या करूँ, शॉटगन से ज़रा शूट करते हैं। हम्म, हो ना हो इसके अंदर ही कुछ जादू है भाई। एक दो तीन चार पाँच छः, कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है यार, कुछ फ़र्क नहीं है एक परसेंट का भी। तो मे बी इस बेड के ऊपर शूट करने से एक सेकेंड, अगर शूट करने से ही खुलना होता ही है तो इस पर शूट करने के निशान होते ही, क्योंकि बिना शूट किए थोड़ा ना shinchan मिंचन अंदर गए होते। इसका मतलब ये शूटिंग से तो खुलेगा नहीं। हम्म, यहाँ पर शूट करने से कुछ फ़र्क पड़ेगा लगता तो नहीं है। अबे यार कैसे ओपन होगा ये, मैं तो आज बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा हूँ यार। कोई बटन वटन है क्या? रुक जाओ ज़रा, घास वास में बटन वगैरह ढूंढते हैं इधर कहीं। आ, नहीं इधर नहीं है, इधर भी कुछ नहीं है। हमेशा जो सीक्रेट बेस को ओपन करने का तरीका होता है गाइस वो आजू बाजू ही होता है, जहाँ पर सीक्रेट बेस है उसके आजू बाजू ही। तो इधर कहीं है क्या? नहीं है, इधर भी नहीं है। इधर कोई बटन वटन, हेलो, कोई सीक्रेट तरीका आम, नहीं मिल रहा यार। मैं तो कंफ्यूज हो रहा हूँ बहुत ज़्यादा, मेरे को तो तरीका ही नहीं मिल रहा कोई। ये क्या है हमारे घर के अंदर? ओ लिटरली मैं यहाँ पर एक अलग ही दुनिया बसी हुई है हमारे घर के नीचे। आम, नहीं मिल रहा भाई मेरे को तरीका, दिमाग खराब हो रहा है मेरा। और मैं फंस गया इधर ही, मैं तो फंस गया यार, मैं तो इधर ही। एक सेकेंड, अरे निकल जा, निकल गया। इधर कुछ, या फिर एक सेकेंड, इधर कहीं कुछ बाहर की तरफ, बाहर की तरफ कुछ है क्या? नहीं है यार, इधर भी कुछ भी नहीं है। पेड़ वेड़ में कुछ है क्या? नहीं मिल रहा भाई, कोई तरीका नहीं मिल रहा। कैसे ओपन होगा ये सीक्रेट बेस? हाँ, क्या करूं मैं, क्या करूं? तक ये शूट करता हूँ, रुक जाओ भाई एक सेकंड। ये लो, भर भर के इधर ही गोलियां मारते हैं, कुछ ना कुछ तो ओपन हो ही जाएगा। नहीं हो रहा कुछ भी ओपन, फिर क्या किया जाए इस पे? मैंने सारे तरीके कर लिए भाई, अभी तक जितने भी सीक्रेट बेसिस को ओपन करने के तरीके थे सब इस्तेमाल कर लिया मैंने। बटन ढूंढ लिया इधर कहीं, फिर मैंने उसके ऊपर वेट भी रख के देख लिया। इसके अलावा लैपटॉप से तो कनेक्टेड होगा नहीं, क्योंकि आजू बाजू लैपटॉप ही नहीं है। कहाँ लैपटॉप रखा है और कहाँ ये सीक्रेट बेस, बहुत दूर है। और ओपन करने का वो भी तरीका भी नहीं है किसी चीज़ को गिराने से, क्योंकि इसके आजू बाजू कोई चीज़ है ही नहीं। फिर कैसे ओपन होगा ये? एक्टिवेट करूँ? वेट, छत से ये सीक्रेट बेस एकदम मस्त दिखता है ना, शायद छत पे कोई तरीका हो। और वैसे भी shinchan जब गिरा था वो छत पे ही था, क्या पता सीक्रेट बेस के अंदर एंटर करने की कोई ट्राई कर रहा होगा, पता नहीं भाई, हो ना हो छत पर ही कोई तरीका है इसके अंदर जाने का। रुको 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 रुको, चलते हैं फटाफट से छत पे। Let's go. Okay okay okay, अब इधर कहाँ फंस गया मैं? इधर, ओके लेट्स गो, यहाँ से इधर आ गया छत पे। और इसके बाद अभी देखते हैं क्या करना है। लेट्स सी, यहाँ कोई तरीका है क्या छत पे, या फिर यहाँ से क्या पता कोई तरीका दिख जाए इसको ओपन करने का। हम्म, क्या है तरीका? नहीं यार कोई तरीका नहीं नज़र आ रहा है। इधर कुछ है बटन वटन? हेलो, कोई मुझे बताएगा भाई कैसे खुलेगा ये सीक्रेट बेस? कोई भी कुछ भी नहीं बता रहा मेरे को। आ, नहीं पता चल रहा भाई, बिल्कुल नहीं पता चल रहा है। इधर कुछ है क्या? ओके, मुझे कोई तरीका नहीं मिल रहा भाई, मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा हूँ। <sighs> सीक्रेट बेस के ऊपर ही जंप लगा देता हूँ। आ, वेट, यहाँ पर कुछ तो हुआ, कुछ तो बाहर आया भाई। मे बी ये सीक्रेट बेस की एंट्रेंस है। अरे इसके ऊपर कूदने से सीक्रेट बेस बाहर आएगा क्या? एक सेकंड, मुझे तो लग रहा है भाई इसके ऊपर जंप, मैंने तो ऐसी रैंडमली जंप लगाई। ओ भाई वेट, इसके ऊपर शायद से सच में ही गिरने से ये सीक्रेट बेस ओपन होगा। वो तो चलते हैं फिर, लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं यार। लेकिन यार ये तो बड़ा खतरनाक तरीका है सीक्रेट बेस ओपन करने का, इसमें तो बहुत चोटें लगेंगी। पता नहीं भाई क्या ही तरीका है, यही तरीका है कि कोई और तरीका है, I don't know. But मैं अभी फटाफट से जाता हूँ गाइज, इसके ऊपर जंप लगाता हूँ। Let's go, okay come on. अब इधर ही रह गया मैं। फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से ये फुल स्पीड में jump, let's go. Oh perfect jump. Okay तो गाइस तुम लोग देख सकते हो लिटरली मैं सीक्रेट बेस की जो एंट्रेंस है वो पूरी की पूरी बाहर आ चुकी है। इसका मतलब इसके ऊपर अगर कोई प्रेशर पड़ता है, और प्रेशर नहीं एक्चुअली में अगर कोई फोर्स पड़ता है तब जाके ये जो सीक्रेट बेस है वो एक्टिवेट होगा और तब जाके ये खुलेगा। लेकिन इसका मतलब हर बार ये सीक्रेट बेस खोलने के लिए ऊपर कूदना पड़ेगा या फिर कोई सामान फेंकने से भी हो जाएगा। I think guys इसके ऊपर अगर हम लोग कुछ फेंकेंगे ऊपर से, अपनी छत के ऊपर से, तब ये ओपन हो जाएगा। मेरे को गिरने की जरूरत नहीं थी। I think अगर मैं सामान भी फेंकता तो भी काम हो जाता, बट कोई बात नहीं, सीक्रेट बेस तो ओपन कर दिया है, अपने हाई I Q का यूज तो कर लिया हम लोगों ने। अभी जल्दी से चलते हैं इसके अंदर और जरा shinchan पिंचन और चॉप की बैंड बजाते हैं। भाई लिटरली मैं दिमाग जो खराब किया है ना उन लोगों ने, डॉक्टर को बुलाया, उनकी वजह से मैंने मेरी इतनी ज्यादा बेइज्जती हुई। बदला तो लेकर ही रहूंगा। ये shinchan ने जो एक्टिंग की है ना भाई बेहोश होने की, उसको भी मजा चखाऊंगा। चलते हैं अभी सीक्रेट बेस के अंदर, लेट्स गो। ओके वेट आ गया। ओ ये रहा सीक्रेट बेस, और ये मैं कहाँ गया भाई, कौन सी जगह है? हेलो कहाँ पर है ये लोग? ऊपर, ओ ऊपर दरवाजा है। इधर क्या है? इधर कुछ नहीं है, बस ये सीक्रेट बेस से ऊपर जाने के लिए सीढ़ी अलग। क्या बात है। अरे यार इन लोगों ने मेरे घर के नीचे क्या क्या बना दिया, किसी दिन घर नीचे ढह जाएगा भाई, पूरी तरीके से घर टूट फूट जाएगा मेरा किस दिन। ओके इधर अंदर चलते हैं। वो वेट दिख रहे हैं क्या ये लोग? हाँ गेट के थ्रू नजर तो नहीं आ रहे हैं। चलते हैं फटाफट से अब अंदर आराम से। ओ चॉप दिख गया, ओ पिंचन भी दिख गया। shinchan कहाँ है भाई? shinchan नहीं है यहाँ पर। और क्या है भाई ये जगह? माइक्रोस्कोप, दवाइयाँ, पता नहीं क्या क्या नजर आ रहा है यहाँ पर। इन लोगों ने क्या बनाया है इस बार? क्या है ये जगह? चलो चॉप से मिलते हैं। हेलो भाई चॉप। अबे यार कलुए तू यहाँ पर भी क्यों भाई? आना नहीं चाहिए मुझे यहाँ पर। अबे लेकिन इसके बारे में तेरे को कैसे पता चला बे? इसका तो एंट्रेंस का तरीका बहुत, बहुत ही खतरनाक है भाई। कोई भी चीज़ मेरे लिए खतरनाक नहीं है। अब सबसे पहले तो ये बताइए क्या है ये पूरी की पूरी जगह? हम लोगों ने पूरा का पूरा एक सीक्रेट बेस हॉस्पिटल बनाया है। क्या सीक्रेट बेस हॉस्पिटल क्या ऐसी भी कोई चीज़ होती है? हाँ भाई हम लोगों ने तो बनाया है। ये देख माइक्रोस्कोप है, ये इधर सारी दवाइयाँ हैं बहुत सारी, इधर देख केमिकल्स वगैरह है, और इधर कंप्यूटर है, उधर देखो एक और माइक्रोस्कोप है। भाई इन लोगों ने सच में ही ऐसा बना दिया सिस्टम। ओ तेरी। और shinchan कहाँ है बेचौप? बस shinchan भाई सोच कहाँ है, कहाँ है? इधर ही है। और तुम लोगों ने ऐसा नाटक क्यों किया भाई गिरने का? कौन सा नाटक? ये सब नाटक ही तो था, shinchan गिरा और मैं डॉक्टर बुलाने गया और तुम लोग इधर आ गए। भाई नाटक नहीं था ये, वो सच में ही गिर गया था। हैं? तो फिर shinchan को ले जाने क्यों नहीं दिया? अबे क्योंकि जब हम लोगों ने सीक्रेट बेस हॉस्पिटल बनाया तो हम लोग बाहर किसी हॉस्पिटल में उसका क्यों इलाज कराया भाई? तो तुम लोगों ने मुझे क्यों बाहर भेजा? ताकि तुझे इसके बारे में ना पता चले। लेकिन फिर भी मुझे पता चल गया, अब समझा मैं। shinchan जो गिरा था गाइस, इसका मतलब वो असली में गिरा था, उसको सच में चोट लगी थी, वो सच में बेहोश हुआ था। और ये लोग चाहते थे कि वो इसका इलाज करे अपने सीक्रेट बेस हॉस्पिटल में, और इसीलिए इन लोगों ने मुझे बाहर डॉक्टर लाने के लिए भेजा ताकि ये लोग इसके अंदर आ सके और मैं परेशान होता रहूं। बट फिर भी गाइज मैंने आईक्यू का यूज़ किया अपने और आ गया हूँ इसके अंदर। Let's go. अभी ढूंढते हैं ये shinchan. shinchan वैसे है कहाँ चौप? क्या वो क्या उधर सोफे पे पड़ा हुआ है दवाई खा के? अच्छा जी, ओ भाई हाँ ये देखो इधर पड़ा हुआ है। अबे दरवाजा कहाँ है? वो पिंचन को देखो है भाई पिंचन।
अरे फ्रेंड भैया यार तुम तो हर जगह पहुंच जाते हो, हद कर रखी है, कोई सा भी सीक्रेट में सीक्रेट ही नहीं रहने देते यार।
तो तुम लोगों ने भी तो हद कर रखी है, हर बार परेशान करते रहते हो। पिछली बार तुम लोगों की वजह से मैंने पुलिस वाले को बुलाया, इस बार मैंने डॉक्टर को बुलाया। हर बार तुम्हारी वजह से परेशान हो जाता हूँ मैं। तुम लोगों को बल्कि शर्म करनी चाहिए।
अरे हमें क्यों शर्म आनी चाहिए यार, इतना बढ़िया सीक्रेट बेस बनाकर भी शर्म करें।
और क्या, मेरे से हमेशा तुम लोग अपना सीक्रेट बेस क्यों छुपाते रहते हो?
क्योंकि यार तुम्हें पता चल जाता है तो पूरी दुनिया में तुम ढिंडोरा पीट देते हो अपने सीक्रेट बेस का।
क्या? आ, हाँ वैसे थोड़ा बहुत तो सच है ये, बट फिर भी भाई मुझे अगर तुम लोग शुरू से ही बताओगे तो मैं शायद ना बताऊं किसी को भी। बाकी इधर shinchan सो रखा है एकदम मस्त, इसको दवाई दे दी तुम लोगों ने?
बिल्कुल यार, बल्कि होश में भी आ गया था, वो आराम कर रहा है।
अच्छा ठीक है। अरे सॉरी भाई shinchan, गिरा दिया मैंने।
अरे क्या यार, इतनी मस्त नींद आ रही थी, जगा दिया।
हाँ हाँ ठीक है भाई ठीक है, सो जा वापस सो जा, कौन सा मना कर रहा हूँ मैं। ओके गाइज आज ये तो कम से कम पता चल गया कि ये लोग बहुत खतरनाक है। ये लोग सिर्फ और सिर्फ सीक्रेट बेस नहीं, सीक्रेट बेस हॉस्पिटल भी बना सकते हैं। भाई ये लोग कुछ भी बना सकते हैं यार, क्या बनाया है इन लोगों ने ये। और एंट्रेंस तो देखो यहाँ से इधर आने की सीधे, और क्या क्या है ज़रा एक्सप्लोर करते हैं। इधर काफ़ी सारे शेल्फ्स हैं, शेल्फ्स के अंदर दवाइयाँ हैं। इसके अलावा आग बुझाने के लिए इन लोगों ने यहाँ पर सिलेंडर वगैरह भी रख रखे हैं। ये देखो दवाइयाँ, केमिकल, कंप्यूटर। हाँ इधर एक बोर्ड भी है। इधर देखो फिर ये बीच वाला सेक्शन, यहाँ पर भी काफ़ी सारे कंप्यूटर, काफ़ी सारी दवाइयाँ, काफ़ी सारे केमिकल्स और प्रिंटर वगैरह। इधर माइक्रोस्कोप, इधर अलग अलग टाइप की मशीन्स है भाई। पूरा ऐसा लग रहा है कोई लिटरली में बड़ा लंबा चौड़ा हॉस्पिटल है ये, जबकि इन लोगों ने ये सब खुद ही बना दिया है। ये देखो पानी वानी पीने के लिए मस्त, यहाँ पर कितनी सारी दवाइयाँ, केमिकल है। उधर एक मशीन लगी हुई है, पता नहीं क्या ही कर रही है ये मशीन। इसके अलावा इधर जहाँ shinchan लेटा पड़ा है, शायद ये आराम करने वाला इलाका है। इधर भी दवाइयाँ वगैरह, इधर रेफ्रिजरेटर, भाई क्या क्या है इधर।
अरे सब कुछ है यार, बड़ी मेहनत से बनाया हम लोगों ने ये।
वैसे बनाने की जरूरत क्या थी,
अरे यार देखा नहीं आज कैसे हमारी ज़रूरत के लिए काम आया ये।
अच्छा मतलब किसी को भी चोट लगी डायरेक्ट यहाँ पर लेकर आ जाओ।
बिल्कुल हर छोटी मोटी चोट का इलाज हो सकता है यहाँ पर।
और किसी को ज़्यादा बड़ी चोट लग गई तो?
भाई साहब फिर वो हमारी गारंटी नहीं है।
अच्छा भाई चॉप ठीक है। ओके गाइस तुम लोगों को ये इनका सीक्रेट बेस हॉस्पिटल कैसा लगा कमेंट में जाकर ज़रूर बताना। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से जाकर गाइस वीडियो को लाइक कर दो। यस गाइस अभी के अभी जाओ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल वाला बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन याद से ऑन कर देना। जाओ गाइस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और एक और चीज़, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।